प्रेमित्रों जमस्कार जोत्यसी के कैरेगरम के हमारे यूटूब चैनल डॉक्टर एच्छे स्रावतना आपका हार्डुक स्वागत है मैं हूँ आचायर एच्छे स्रावत आज हम आपको जानकारी देने वाले आज से दो दिन बाद 26 मई की सुबह आठ बच के बामन मिनट प मित्रों रासी में आजाएगे बड़ा जबरदस्त लाव आएगा क्योंकि अपने ग्रह स्वामी अपने घर में आए या अपनी स्वेरासी में आए तो बहुत बड़ा लाम मिलता है लेकिन अभी तक मित्रों रासी को उपर मंगल का प्रवावत था वो अभी भी है वो चार जुन तक रहेगा मित्रों रासी गले को प्रवावित करती है सांस नली को चौक करती है इसलिए जब से मंगल मित्रों रासी माया तब से कॉरोनों का पीक आ गया बहुत ज़्यादा गला पकड़ ले सांस लेने में दिक्कत आगे वैसे तो हर साल ही आता है कोल्ड का फोता है लेकिन इस टाइम कुछ कहते हैं कि जब रत फस जाए और गोड़े भी ठक जाएं तो कुछ नहीं होता कि रहों की चाल अगर खराब चल लिए और उस चाल के अंदर भी अगर रासी के ऊपर प्रवाव आ जाए तो उसका एफेक्ट जादा हुना जरू हो जाता है तो उसका बुद्ध अपने घर में रहेगा मंगल के प्रकोप को रोकने की कूसिस करेगा राजकुमार बुद्ध और सैनापती मंगल दौनों में दूंद युद्ध होगा इसका मतलब यहाँ पर कौरोना जैसी बीमारी खातमे की तरफ जाएगी खतम होने की तरफ भागेगी क्यों क अपने घर में वो गरहा रायस सांस निदली वाला तो जिनको यह तकलीफे हैं उनको बहुत बड़ा रिलीफ हाने का योग बने लेकिन इतना आसान भी नहीं है अगर आप बीमारी से ठीक होंगे तो बहुत दूसरी चीज़ों में भी तो तकलीफ होगी क्योंकि यहाँ पर म छे रासीं के लिए बहुत अच्छा है भाद बद यहोगा खिस्मत होगी अच्छी होगी लेकिन पांच रासी तो ऐसी रहेंगी जो प्रभावित होगी च्छटी रासी भी प्रभावित होगी कि ये तो अच्छा भी है बुरा भी है अभी तक हमने जितने भी कोरोना काल में बहुत कम बीडियो बनाई उसका कारण ये था कि बनाने का दिल नहीं था क्या बोलते सब तकलीफ में थे हर गर में कोई नहीं कोई बीमार था अभी थोड़ी सी रिलीफ आई ये अभी हिम्मत मैं दुबारा से आप लोगों को दे रहा हूँ हिम्मत से काम लीजिए अब ये टलती हुई बीमारी है समय लगता है किसी भी चीज में गिरहों की गती के अनुरूप ये प्रवाब था ये पहले भी आया था इसी तरह का आता रहता है अब आपको चंता करने उनको मंगल चेंज हो जाएगा लेकिन तब तक तो साब्धानी बर्तनी होगी ये जितना भी समय है यही बचा हुआ है अब जानकारी देता हूँ आपको उन रासियों की जिनकी कौन-कौन की किसमत खुलेगी और किस-किस को कही नुक्षान हो सकता है और क्या-क्या तकलिफ रासि का स्वामी जो होता है वो मंगल होता है और मंगल सस्त्रू के घर में बैठा हुआ है बुद्ध के साथ बैठा है तो मेस रासि वालों को थोड़ा इंफेक्शन रहेगा गले के अंदर कोल्ड कफ हो सकता है इतना टैंसन लेने की जरूरत नहीं कि बिमारी है लेकिन साथदानी बरतनी की दिरूरत होगी क्योंक अश्टमेस बुद्ध है और चंद्र केतु की युति भी यहां पर उसी दिन आपको मिलेगी 26 तारीक को 26 और 27 दो दिन थोड़ी दे साथदानी आपको बरतनी है फिर आपको कोई टेंसन की जरूरत नहीं है ब्रिसरासि की बात कर बुद्धिस्तान का स्वामी है धन का स्वामी है तो यहां आपकी किस्मत खिलने के योग बनते हैं तो पहली रासी ऐसी है जो सुक्र की ब्रिसरासी है इनकी किस्मत खुलेगी उसका कारण है बाकिस्तान का स्वामी सनी है यहां पर वो बकरी हो चुके करम बाप पर यहां प तो चार ग्रह एक ही लाइन के अंदर बहुत अच्छे हैं, सनी, गुरू, सुक्र और बुद्ध, तो यहाँ पर एजूकेशन वाले बच्चों के लिए दंदौलत के लिए विपारियों के लिए काफी अच्छा है, काफी यहाँ पॉजेटिविटे के योग हो रहेगा, मेथन रासी वाला जो मंगली के होगे, उनको साधी से बचाब करना चाहिए इन नौदेनों के लिए, अभी कोई भी डिसिजिएन बिवासे संब्ध इतना लें, ने तो कहिना के तकलीफ हो सकती है, इसलिए मेथन को यहाँ पर थोड़ी तकलीफ हो सकती है, जिनकी साधी है, हो रासी के लिए थोड़ा था, खराब है, कर्क रासी वालों को भी साधान रहना पड़ेगा, क्योंकि वैसे तो उनके विवाइस्तान पर सनी स्वेरासी में बैटा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, गुरू मिर्तु स्थान में है, यहाँ पर मंगलीक दोस जरूर बन गाए, इस मंगलीक दोस का जो प्रभाब है वो विवाइस्तान पर है, तो यहाँ थोड़ी साधानी बटनी कर्क और मेस और मिथन, इन रासी को थोड़ी साधानी बटनी जूटता है, सिंग रासी वालों के लिए धन, दौलत, व्यपार के लिए काफी अच्छा है, कैरियर के लिए बहुत अच्छा है, बेवाइक जिम के लिए बहुत अच्छा है, संतान सुक के लिए बहुत अच्छा है, स्वास्त में सुधार, जवरदस्त होने के योग, सिंग रासी वालों के लिए बनते हैं, कन्यारासी के बात करेंगे, कन्यारासी के अंदर भी अगर देखा जाए, तो आपके कैरियर में बहुत अच्छा रहेगा। तो आपको यह का जा सकता है का आप भी बहुत लगी है। जादा अच्छा नहीं है। बाकि दंद उलत के लिए इस्तिकी बहुत अच्छी है। अब हम मकर की बात करेंगे। मकर रासी वालों के लिए छटे बाब में रोग स्थान पर बुद्ध और मंगल चोट एक्सडेंट से बचाव करने की जरूरत है। पर तुड़ा स्वास्त को भी जान पर रखना पड़ेगा। आयू को कोई खत्रा नहीं। टैंसन फ्री होकर आप अपनी लाइब को जी सकते हैं। एजूकेशन के लिए अच्छा है। कैरियर के लिए अच्छा है। दंद उलत के लिए आपका अच्छा है। कुम्रासी के बात करेंगे तो कुम्रासी वालों के लिए बहुत ही अच्छा है। सुक्सादनों पर सुक्र बैटा हुआ है। मितम्रासी को पर बुद्ध बैटा हुआ है। ये भी बहुत अच्छा है। यह आजा सकता है कि आप लोगों की इस्थिती बहुत अच्छी है मीन रासी की बात करें तो ब्रस्पती बारें बाब में ब्रमन करेगा बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते दारमेक चीजों में इस्थिती पॉजिटिव रहेगी मंगलीक दोस्थ का प्रवाब है पती पत्नी में बैमनस बना रहेगा और कहीं यह कहीं स्वास्त को लेकर के हैल्थ को लेकर के पत्नी की हैल्थ को लेकर के कहीं तकलीफ यह आपर जरूर होगी तो साब्धानी बटनी भी जरूर होगी तो यहां यह कह सकते हैं जो छे रासी मैंने बताई हैं इनकी किस्मत खुले के योग अच्छे हैं उनकों किसी प्रकार के कोई तकलीफ नहीं है और बाकी छे रासियों में से पांच रासियों पर मंगलिक दोस्का प्रवाव है और एक रासियों पर रोगिस्थान पर उसका प्रवाव है चोट एक्सडेंट से लिए मकर रासि के ही होती है. यह एक दुस्रे क crushed Jetzt Cor Какच जार्द कंवा दिखाना चाहते हैं। अब मैं आप से आत लेता हूं नि आप इसको नोट कर सकते हैं और मुझे दिखाना चाहते हैं। दर्शको अगर आप अपनी कुमली दिखाना चाहते हैं घर का नक्षा बनवाना या वास्ति विजिट पूजा पाठ करवाना चाहते हैं तो आप हमें नियुन पके पर संपर्थ कर सकते हैं हमारा दिल्ली का पता हैं कर दो आप और चाहते हैं जा परीड़ा चाहते हैं दर्शक्ति